हेलो नमस्का और दोस्तों दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बैंक निप्टी का एसकेलफिंग एस्ट्रेटजी बताने आया हूँ और ये स्केलफिंग स्ट्रेटजी इतना बेस्ट मार्केट में वर्क करता है कि अगर आप इसको अच्छे से फॉलो करते हो तो आप एक फ्रॉफिटेवल ट्रेडर बन सकते हो डिसिप्लीन के साथ जो भी रूल बता रहा हूँ कि कैसे फ्रॉफिट वुक करना है कैसे ट्रेड लेना है ये सब अगर आप फॉलो करते हो तो काफी अच्छा है इस वीडियो को आप पूरा जरूर देखना अच्छे से कोई भी रूल मिस मत करना और एक नोट जरूर बना लेना नोट्स बनाओगे ताकि आपको रूल याद रहे ओके तो कैसे इसमें ट्रेड करना है कैसे क्या करना है सब कुछ मैं आपको बताने आ आ ला हूँ इससे पहले आप चैनल सब्सक्राइब नहीं के तो चैनल सब्सक्राइब कर लो यार यहाँ पर इतना अच्छा अच्छा नॉलेज देता हूँ रियल नॉलेज देता हूँ, साइकलोजी के ऊपर वीडियो बनाता हूँ, स्ट्रेटजी के ऊपर वीडियो बनाता हूँ कि हमें bank nifty, यह strategy जो है, bank nifty का strategy है, ओके, तो हम इसको bank nifty में follow करने वाले हैं, दूसरा चीज क्या है, यह scalfing strategy है, scalfing strategy है, ओके, इसको हम सिर्फ scalfing करने के लिए है, इस strategy का use करेंगे, तीसरा क्या है, जो हमारा time frame रहेगा, time frame जो रहेगा, वो 5 minute का रहेगा, एक minute पे trade नहीं करेंगे, क्योंकि एक minute पे क्या होता है, कि काफी ज़्यादा risky हो जाता है, और क्या होता है, कि बहुत सारे लोग stop loss book नहीं कर पाते हैं, बहुत सारे लोग right जगा पे injury नहीं ले पाते हैं, इसलिए जो हम मैंने time frame रखा है, वो 5 minute का रखा है, तो 5 minute का time frame जो होत होता है, और काफी अच्छा भी होता है, तो चलिए हम चार्ट पे चलते हैं, आपको समझाते हैं कि कैसे इसमें trade लेना है, कैसे नहीं लेना है, पूरा rule अच्छे से देखना है, एक बार मैं यहाँ पे link कर बता देता हम, देखो, ACL क्या रहने वाला है, ACL हमारा क्या रहेगा, ऐसा fix नहीं है कि 5 poin के sil हैगा, 10 poin के sil हैगा, 20 poin के, हमारा ACL क्या रहेगा, अगर हम seaside में injury करते हैं, तो हमें क्या करना है, तो हमें injury करना है, green candle के ऊपर, green candle के ऊपर हम injury करेंगे, यहाँ पे injury करेंगे, high पे injury, और जो हमारा ACL होगा, वो हमारा low candle का low ACL हैगा, ध्यान से सुनन क्योंकि injury और exit काफी important होता है stop scalping में अब गार हम rate candle में entry करते हैं अगर हमें put buy करना है तो हम क्या करते हैं कि इसके low के break जैसे ही होता है हम entry मारते हैं तो entry हमारा low entry रहता है तो हमारा ACL होगा ACL हमारा क्या होगा candle का high हमारा ACL होगा तो ये आप ACL तो समझ गया ACL हमें कहां पे लेना है अब चलिए बात करते हैं कि हमें entry कैसे लेना है और entry में कुछ important point होते हैं वो भी हमें ध्यान में रखना होता है तो चलिए हमें entry समझते हैं चार्ट पे दोस्तों हमें सबसे पहले 5 minute के टाइम फ्रेम लगा लेना है आप लोग भी अपने चार्ट पे पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे यूज करना bank empty card लगा लेना है यहां पर एक indicator में लूँगा जो काफी important indicator है उस वो भी आप लोग लगा लेना है यहां पर indicator है कि हम ultimate MA indicator यहां पर जो भी नाम आ रहा है वहां आप ट्रेडिंग फे सर्च करोगे तो आपको indicator देखने को मिल जाता है तो यहां पर important चीज आ गया बस यह नहीं समझना कि indicator वाला strategy पहले अच्छे से देखो समझो live market में देखना कि कि अच्छा यह work करता है दोस्तों यहां पर देख रहा है इस indicator को मैंने लगा दिया है पांच मिनट के time frame मैंने ले लिया है अब हमें entry कैसे करना है देखो अगर हम entry करते हैं entry करते हैं तो माल लो कि यह indicator हमारा आया हुआ है यह हमारा जो है indicator है indicator है और जो market है ऐसे ऐसे आ रहा है ऐसे ऐसे आ रहा है और market क्या हुआ कि यह उपर के तरफ breakout करता है तो हमें यह नहीं देखना है कि उपर के तरफ breakout किया तो इसके high पे हम entry बढ़ा लिए पहले यह नहीं देखना है हमें यह भी देखना है कि यह जो rate आ रहा है न, जो रेट के लाइन आ रहा था, जो इंडिकेटर रेट कलर का था, वो ग्रीन होना चाहिए, जैसे ब्रेकाउट केंडल उपर के तरफ होता है, यह जो लाइन भी है, यह ग्रीन होना चाहिए, तो यह हमारा ग्रीन लाइन भी होना चाहिए, और उपर के तरह ब्रे ब्रेकाउट दिया, ब्रेकाउट दिया, चार्ट पे भी समझाओंगा, पहले यहाँ पे अच्छे से समझा देता हूँ, ताकि आप लोग को इजी हो जाए, ओके, तो यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे इंटरी तो यहाँ पे ब्रेकाउट हो गया, लेकिन यह जो है ना, यह हो जाना चाहिए, तभी जाके हम ट्रेड लेंगे, और इसके लोग पे हम एंटरी बनाएंगे, इसके हाई पे हमारा इसेल होगा, पहला टार्गेट हमारा वान इस्टू वन होगा, ओके, अब चलिए बात करते हैं कि कैसे है, इसमें हम ट्रेड बनाएंगे, दोस्तों इसमेंजना, यहाँ पे क्या हुआ, ब्रेक आउट आया, यहाँ पे क्या हुआ, और जो Ghana खोना चाहिए, ब्रेक आउट आया, तो ग्रीन लाइन भी होना चाहि ब्रेक आया, यहाँ पे हमां हाई के candle के हाई पे, जो भी हम ट्रेड ब्रेक आउट किया है, उसके अब ऑक R tar पर हमएं। इंट्री मार सेल होता है, और इक क्या में गर यह देख रही होगे, लिगा। कर द हो देखेंगे को चाहिए अगर ब्रेकॉट करता है तो रेट लाइन होना चाहिए, तभी जाकर हम ट्रेट मानेंगे। अब कल वाला दीन में हम देखते हैं कि कैसे ये trade दिया है, इससे पहले मैं आपको होता दू, कि जो मैं personally strategy में trade करता हूँ, अगर मैं scalping करता हूँ, और मैं आप लोग को दिखाने के लिए daily मैं telegram पे अपना screenshot share करता हूँ profit का, तो वो D2 strategy में trade करता हूँ, और D2 strategy मेरे साथ काफ description box में WhatsApp नंबर होगा, WhatsApp पे contact करो, कैसे D2 strategy चाहिए, वो सब कुछ में आपको होता दूँगा, और आप मेरा premium group फिरी में join कर सकते हैं, जहां पे मैं live आ के आपको premium strategy वगारा share करता हूँ, market, live market का position share करता हूँ, की side trade बनाना चाहिए, की side नहीं बनाना चाहिए, तो आप वो भी करना चाहते हैं, फिरी में, तो WhatsApp में मुझे message करें, description box में number होगा, अब चली बात करते हैं, logic के उपर, यह क्या है, एक कल मैं 7 तारीक वाला दिखा रहा था, अब 6 वाला दिखा रहा, यहां पे क्या हुआ भाई, यहां पे आप देख रहे होगे, यह जो line है, यहां पे देख कि हमें यहां पे trade नहीं बनाना है, अब second क्या हुआ, second injury हमें यहां पे मिला, second injury हमें यहां पे मिला, और second injury में क्या हुआ, कि green line भी हो चुका है, और breakout भी हो चुका है, तो one is to one target आराम से यहां पे देखने हो को मिला, फिर क्या हुआ, यहां पे भी देखने हो को मिला, यहां पीए भी मियू इस टुलने देखने हो कमिल तो हर जैगा यहां पर यहां यह सब टार्गेट दिया हुआ रूल यहां पर target दिवा अब देखो एक fixed signal यहां पर दिया हुआ है जो rate यह जो line देख रहे हो यह green ही है rate नहीं हुआ है लेकिन यह breakout किया हुआ है ब्रेक आउट क्या हुआ, तो हमारा दोनों रूल यहाँ पे मैच नहीं किया, अब दोनों रूल मैच नहीं किया, तो हम लोग क्या करेंगे, ट्रेड यहाँ पे नहीं बनाएंगे, ट्रेड नहीं बनाएंगे, और हमारा असल होगा, वो बच जाएगा, तो आप दोनों चीज, दूनों चीज जरूर follow करना अगर strategy follow करना चाहते हो तो कुछ दिन backtest करना जब आपको लगे कि भाई हाँ इसमें trade करना चाहिए तब ही जाके आप इसमें trade करना वरना नहीं करना सबसे पहले आप इसको backtest करो अभी छुटी मिला हुआ है आज संडे है संडे है तो आप पहले इसको backtest करो backtest करने के बाद पूरा दिन backtest करो अच्छे से फिर सोंबार के दिन live market में इसको backtest करना real trade मत लेना जब आपका confidence लगे कि भाई ये strategy सच में work कर रहा है तब जाके आप एक दो lot से start कर सकते हो धिरे धिरे confidence बढ़ेगा profit में आते जाओगे तो lot भी अपना अराम से बढ़ा सकते हो इस type से trading होता है ये नहीं कि trading में आप किराज भाई ने कोई strategy बता दिया तो आख बंद करके विश्वास करना है आख बंद करके विश्वास नहीं करना है आपका real money लगने वाला है और real money लगने वाला है तो भाई सबसे पहले आप उसका जैजा ले लो कि ये सच में work करता है या नहीं करता है और एक चीज और बता दू इतना अच्छा अच्छा knowledge आपको दे रहा हूँ निप्टी के एक्सपारी के दिन बैंक निप्टी के एक्सपारी के दिन मैं क्या करता हूँ zero to hero trade share करता हूँ और काफी अच्छा लोगों का profit वहाँ पे होता है तो टेलिग्राम ग्रूप का लिंक भी comment box description box में होगा डी टू एस्टेड़ी चाहिए या premium guru फिरी में join करना है तो आप whatsapp पे message कर सकते हैं description box में whatsapp number में दिया हूँ तो whatsapp number पे जरूर message करें मिलते हैं दोस्तों next video में तब तक के bye bye